नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे टेस्ट के बारे में जो कि हमें किडनी के फंक्शन के बारे में अधिक से अधिक जानकारी देता है। इस टेस्ट का नाम है DTPA scan, यानी di ethylene triamine pentaacetic acid scan. अब ये ऐसा एक मॉलिक्यूल है जिसकी दो खास बातें होती हैं। एक तो ये मॉलिक्यूल रेडियो एक्टिव होता है। रेडियो एक्टिव यानी कि इसमें से कुछ ऐसी रेज निकलती हैं, रेडियो एक्टिव रेज, जिनको कि गामा कैमरा से कैप्चर किया जा सकता है। दूसरा इसकी खासियत होती है ये किडनी के द्वारा अपटेक किया जाता है, यानी लिया जाता है, और किडनी से ही एक्सक्रीट होता है, यानी किडनी से ही इसका निकास पेशाब के द्वारा शरीर से बाहर होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हमें बताती हैं कि उस किडनी का फंक्शन कितना है, ओवरऑल फंक्शन दोनों किडनी का मिला के कितना है, ओवरऑल फंक्शन में एक पर्टिकुलर किडनी का स्प्लिट यानी उसका पर्टिकुलर योगदान कितना है उस किडनी का, अगर किडनी में कोई रुकावट है तो इसका भी पता हमें इस स्कैन से पता चल जाता है। तो थोड़ा बहुत ये इसके प्रोसीजर के बारे में मैं बताना चाहूँगा। यूजुअली DTPA scan जो है ये आपको प्रायर अपॉइंटमेंट से ही मिलता है। अस्पतालों में जनरली एक न्यूक्लियर मेडिसिन विभाग होता है जहाँ से आपको इसकी अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है, क्योंकि ये रेडियो एक्टिव दवाई होती है तो एक लिमिटेड क्वांटिटी में ही अस्पताल इसको मंगाते हैं और कुछ पर्टिकुलर नंबर ऑफ पेशेंट्स को ही एक दिन में हैंडल किया जाता है। तो प्रायर अपॉइंटमेंट लेना इसके लिए ना भूलें। उसके अलावा जिस दिन आप टेस्ट के लिए आ रहे हैं उस दिन आपको अच्छी तरह से हाइड्रेट होकर आना, यानी अच्छी तरह पानी वानी पी के आना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि इस टेस्ट की एक प्री रिक्विजिट है। तीसरी बात यह कि अगर बच्चे हैं, कुछ मरीज ऐसे हैं जिनमें कि लोअर ट्रैक में रुकावट है, निचले मूत्र मार्ग में कुछ रुकावट है, उनमें पेशाब की नली भी डालने की आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा जिन मरीजों को पीसीएन ट्यूब पड़ी हुई है, यानी किडनी में कोई नली डाली हुई है डॉक्टर ने, तो उन मरीजों को अपनी पीसीएन ट्यूब जो है इस टेस्ट के पहले बंद करवानी पड़ती है। तो ये तो इसके प्री रिक्विजिट हो गए। आइए जानते हैं कि हम ये टेस्ट करते कैसे हैं। इस रेडियो एक्टिव दवा को यूजुअली सुबह के टाइम आपको बुलाया जाता है और इंजेक्शन के द्वारा ये दवाई आपको दी जाती है। इसके बाद आपको एक स्कैनिंग एरिया में ले जाया जाता है। स्कैनिंग एरिया में गामा कैमरा लगे होते हैं जिनसे कि हर एक एक मिनट पर इमेजेस कैप्चर किए जाते हैं। इस सीरियल इमेजेस को लगभग आधे घंटे तक लिया जाता है और इससे हमें किडनी के फंक्शन का अनुमान लगता है। जिन मरीजों में किडनी फंक्शन डिलेड होता है, यानी देर से आता है या पुअरली फंक्शनिंग होती है, उनमें इस टेस्ट को करने में देर भी लग सकती है, ताकि हम इंतज़ार करते हैं, लगभग 12-24 घंटे तक भी इंतज़ार करते हैं कि इस किडनी से कितनी फंक्शन आ रही है एग्जैक्टली। तो इसमें समय लगभग 2 से 24 घंटे तक का भी लग सकता है। इस टेस्ट का खर्च अगर हम बताएं तो लगभग 3 से 5 हज़ार रुपये, अलग-अलग सेंटर पे इसकी कॉस्ट थोड़ी वेरी करती है, पर लगभग अगर हम अप्रॉक्सीमेट एस्टिमेट बताएं तो लगभग 3 से 5 हज़ार रुपये का ये टेस्ट होता है। अब जब ये दवाई हमारे शरीर में प्रवेश कर जाती है इंजेक्शन के द्वारा और किडनी द्वारा अपटेक कर ली जाती है, तो फिर ये हमारे जेनिटो यूरिनरी सिस्टम यानी किडनीज के द्वारा एक्सक्रीट होकर हमारे पेशाब के रास्ते से बाहर निकलती है। इस पूरी प्रक्रिया को जब गामा कैमरे ने इमेज से ले लिया तो इसको फिर एक कंप्यूटर द्वारा, सॉफ्टवेयर द्वारा एनालाइज किया जाता है और फिर उससे हमें पता चलता है, ग्राफ्स बन के आते हैं कि किडनी की अपटेक कैसी है, फंक्शन कैसा है और ड्रेनेज सिस्टम कैसा है। अब आइए जानते हैं कि इस टेस्ट को कराते कब हैं, क्यों कराने की इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो इसके मुख्यतः चार इंडिकेशन होते हैं। पहला इंडिकेशन है पुअरली फंक्शनिंग या नॉन फंक्शनिंग किडनी। जब हम किसी भी वजह से, या तो किडनी में रुकावट की वजह से, या बहुत सारे स्टोन्स हैं किडनी में, रुकावट करने वाली जगह पे स्टोन्स बहुत समय से पड़े रह गए, किडनी की साइज़ छोटी हो गई, इस तरह की अगर प्रॉब्लम्स आपके यूरोलॉजिस्ट को मिलती है सोनोग्राफी वगैरह में या आपके सिम्टम से पता चलती है, तो यूजुअली पहला टेस्ट तो सीटी स्कैन होता है, contrast CT scan. Contrast CT scan में अगर इस पर्टिकुलर किडनी से कोई डाई एक्सक्रीट नहीं हो रही है तो हमें शंका पैदा होती है कि शायद ये किडनी अच्छी काम नहीं कर रही होगी। इसी चीज़ को कंफर्म करने के लिए वो DTPA scan ऑर्डर करते हैं। तो ऐसे केसेस में भी जब शंका हो रही हो कि एक पर्टिकुलर किडनी स्टोन डिजीज, रुकावट या जन्मजात रूप से किसी भी बीमारी के वजह से काम नहीं कर रही है या कम काम कर रही है, तब हम DTPA scan कराकर इस चीज़ को कंफर्म करते हैं। दूसरा कारण, जो मुख्य कारण है DTPA scan कराने का, वो है ऑब्स्ट्रक्शन यानी किडनी में सूजन, यूपीजे ऑब्स्ट्रक्शन जनरली इसको कहा जाता है। जन्मजात रूप से ये किडनी और किडनी की नली का जो जुड़ाव होता है, जॉइंट होता है एक तरह से, वो खराब रूप से उसकी बनावट होती है। तो उस चीज़ को हम डायग्नोज करने के लिए, प्रॉपर डायग्नोज करने के लिए DTPA scan कराते हैं। अब जब इस तरह का स्कैन कराते हैं रुकावट को देखने के लिए, तो हमें क्या-क्या चीज़ें दिखती हैं। किडनी में एक तो एरिया काफ़ी सूजा हुआ बड़ा दिखता है किडनी का एरिया, उसके अलावा उस किड, पर्टिकुलर किडनी का फंक्शन ऑपोजिट किडनी से थोड़ा कम हो सकता है। और तीसरा जो सबसे मुख्य बात है, किडनी की जो ड्रेनेज है, वो सही नहीं होती है। दोस्तों, किडनी में सूजन होना ही सीधा इलाज करने का इंडिकेशन नहीं होता। जब किडनी में सूजन होती है तो हमें सबसे पहले यूरोलॉजिस्ट के माइंड में ये बात आती है कि क्या ये किडनी की सूजन जो है, रुकावट जो है, वो फंक्शनली सिग्निफिकेंट है या नहीं है। फंक्शनली सिग्निफिकेंट का मतलब कि क्या ये रुकावट आगे चल के इस किडनी के फंक्शन को धीरे-धीरे कम कर देगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल होता है। अगर इसका जवाब हाँ होता है तो फिर हमें ऑपरेशन करके, पाइलोप्लास्टी करके इस चीज़ को ठीक करना होता है। अगर इसका जवाब ना होता है तो हम ऐसी किडनीज को फॉलोअप में भी रख सकते हैं। तो इसका जवाब हमें dtpa scan से मिलता है। जब ये डाई जो है किडनी से निकलकर यूरेटर नली में एक्सक्रीट होती है तो ये पूरी प्रक्रिया जो है एक ग्राफ के तौर पर हमें बन के इस टेस्ट में नजर आ जाती है। इसको और ज़्यादा अच्छी तरह से देखने के लिए एक लैसिक्स इंजेक्शन का भी प्रयोग इसमें किया जाता है। लैसिक्स इंजेक्शन एक डायूरेटिक होता है, यानी कि ये किडनी में पेशाब का प्रोडक्शन और किडनी के से पेशाब का फ्लो रेट को बढ़ा देता है। कई बार छोटे-मोटे ऑब्स्ट्रक्शन होते हैं यूपीजे की जगह पे, जो कि लैसिक्स इंजेक्शन देने के बाद अपने आप वो, अ, पेशाब का निकास सही हो जाता है। तो अच्छे यूरिन फ्लो पे पेशाब का निकास अच्छा होना, यानी कि ये कर्व जो है शुरुआत में ऊपर की तरफ बढ़ेगा, थोड़ा सा नीचे आएगा और लैसिक्स देने पे और ज़्यादा नीचे की तरफ जाने लगता है। यानी ये रुकावट जो है ये ऑपरेशन करने लायक नहीं है, ये अधिक फ्लो रेट होने पे अपने आप ठीक हो जाती है। इसके अलावा अगर लैसिक्स इंजेक्शन देने पर भी ये, अ, कर्व जो है नीचे की तरफ नहीं आता है तो फिर हम ये कह सकते हैं कि ये रुकावट फंक्शनली सिग्निफिकेंट है, आगे चल के ये इस किडनी के फंक्शन को कम कर देगा और ऐसे केसेस में ही आपके यूरोलॉजिस्ट आपको लैप्रोस्कोपिक पाइलोप्लास्टी कराने की, ऑपरेशन कराने की सलाह देते हैं। तो ऑब्स्ट्रक्शन ये एक इंपॉर्टेंट इंडिकेशन हो गया। तीसरा, हम ये टेस्ट उन मरीजों में करते हैं जिनको हमने फॉलोअप पे रखा हुआ है, यानी कि या तो आपका ऑपरेशन हो चुका है, पाइलोप्लास्टी ऑपरेशन यूपीजे ऑब्स्ट्रक्शन के लिए, और आप फॉलोअप में हैं, तो 6 या 12 महीने पे कभी एक बार ये dtpa scan कराकर हम चेक कर लेते हैं कि जो हमने ऑपरेशन किया उसके बाद किडनी की जो ड्रेनेज है यूरिन की वो सही हो गई कि नहीं हो गई। और अगर आगे फॉलोअप में भी ये किडनी फंक्शन स्टेबल रहता है तो हम कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि अब आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके अलावा जो मरीज पहले से ही फॉलोअप पे चल रहे हैं, इनमें कोई ऑपरेशन नहीं हुआ, थोड़ी बहुत ऑब्स्ट्रक्शन थी जो कि इतनी नहीं थी कि उनको हम ऑपरेशन करें, तो फॉलोअप में ऐसे मरीज रहते हैं, तो उनको 1 या 2 साल बाद dtpa scan कराकर हम चेक करते हैं कि कहीं ये ऑब्स्ट्रक्शन अब सिग्निफिकेंट तो नहीं हो गया। तो यूपीजे ऑब्स्ट्रक्शन यानी किडनी और किडनी की नली के जॉइंट पे जो रुकावट है, ये एक डायनेमिक डिजीज है, हमेशा एक तरह नहीं रहती। होती तो ये जन्मजात रूप से है, लेकिन ये चौथे दशक में जनरली प्रेजेंट करती है, तो ये बदलती भी रहती है। कभी टेस्ट में ऑब्स्ट्रक्शन उतना नहीं होता, लेकिन आगे चल के आ भी सकता है। तो हमें पता कैसे चलेगा कि ये अब ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है? dtpa scan से पता चलता है। पता चलने के बाद फिर हम अपना ट्रीटमेंट प्लान बदल भी सकते हैं। चौथा एक महत्वपूर्ण इंडिकेशन है जब हम किडनी ट्रांसप्लांट के लिए डोनर सेलेक्ट कर रहे होते हैं, परिवार में कोई किडनी डोनर देने वाला है, यूजुअली एल्डरली होते हैं, तो उनमें हम किडनी का फंक्शन चेक करते हैं, क्योंकि अगर किडनी का फंक्शन, दोनों किडनी का फंक्शन अच्छा है, तभी हम एक किडनी निकालकर किडनी फेलियर के मरीज को लगा सकते हैं। क्योंकि एक किडनी हम उन डोनर की निकालेंगे तो दूसरी किडनी की भी फंक्शन अच्छी होनी चाहिए ताकि आगे चल के डोनर को किसी तरह की प्रॉब्लम ना आए। तो ये एक ओवरव्यू था dtpa scan के बारे में। इससे जुड़े अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि इनके जवाब दूं। नमस्कार।